अससलाम अलेकुम आज हम आपको यह बताते हैं कि इंकम टेक्स यूएस 176 अंडर सेक्शन 176 इंकम टेक्स का यह परफार्मा फिल किस तरह से करना है तो यह परफार्मा फिल करने के लिए सबसे पहले आपको वाउचर्स जो कि आपके बिल है एक साथ 2019 से 36 2020 तक आप लोग निक आपको निकालने के बाद आप यह परफार्मा सामने रखेंगे तो यहां पर आप देखें यह सबसे पहले सीरियल नंबर है तो यहां पर पहला वाउचर आपने निकाला आपके दो वाउचर हैं 10 15 हैं जितने भी हैं 17 2000 19 36 2020 तक सारे अपने सामने रख लेंगे वाउचर आया इंटरप्राइस से यह जो भी है एंटीन नंबर लिखेंगे नंबर फाइव पर पिर डेट ऑफ पेमेंट लिखेंगे ग्रास अमाउट लिखेंगे उसके बाद आप देखें कि इंकम टेक्स डिड़क्टिड तो जितना डिड़क्ट इंकम टेक्स हुआ वह लिखेंग जो बैंक ने आपको रसीड दी है उसके ओपर कितना लिखा हुए तस नंबर में वह लिखेंगे आप लास्ट में है प्रूफ ऑफ पेमेंट यह आपका जो वाउचर है जो उसका नंबर है वह 11 नंबर पर दे लेंगे तो इस तरह से आपने यह पर फार्मे को फिल करना है औ भी जब सीक्टन नंबर का आएगा वाउचर तो यह एक नंबर वाले में सेक्टन नंबर दे देना है फिर नेम व lasting française और और इसी पर जितने भी आपके vouchers हैं वो सारे vouchers के numbers आप one by one दें और वो देने के बाद आगे की details सारी दें यह NTN number date of payment यह सारे आपकी slipper होंगे grass amount कितनी है income tax deducted क्या है यह एक voucher उठाएंगे वहीं से सारी information पिक करेंगे और वो information को आप यहां लेगे फिर भी अगर आपको भी news होती है वो हम आपको देते हैं और जो भी परफार में फिल करने से related information होती है वो भी हम आपको बताते हैं और जो new applications launch होती है उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं बहुत शुक्रीया अलाफीस